Hello everyone, Shake hand with life YouTube channel के इस एपिसोड में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं नरेंद्र शर्मा। इस वीडियो में मैं आपको स्टडी करवाऊंगा quality inspection और quality audit के बीच में डिफरेंसेस को। ये क्वेश्चन मेरे पास बहुत लंबे समय से आ रहा है और मैंने काफ़ी लंबे समय से अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में इस बात को नोटिस किया कि quality inspection और quality audit के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। ये क्वेश्चन मुझसे अक्सर पूछा जाता है, तो I thought कि मुझे इस पर एक डिटेल वीडियो बना देना चाहिए, जो कि मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में समझा रहा हूं कि quality inspection और quality audit के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। तो आप एंड तक इस वीडियो में मेरे साथ बने रहें और समझें कि quality inspection किस तरह से अलग है quality audit से। Quality inspection और quality audit एक ही नहीं है, दोनों अलग अलग हैं, लेकिन ऐसा कई बार एक दूसरे की जगह पर इस्तेमाल कर लिया जाता है कि quality inspection को quality audit की जगह पर इस्तेमाल कर लिया और quality audit को quality inspection की जगह पर इंटरचेंजेबली यूज कर लिया गया। लेकिन ऐसा है नहीं, बहुत डीप और बहुत वाइड डिफरेंसेस हैं quality inspection और quality audit में। तो ये सारे डिफरेंसेस आज हम इस वीडियो में स्टडी करेंगे, तो एंड तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें और साथ साथ shake hand with life YouTube channel को आप SUBSCRIBE जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो फिर चलिए शुरू करते हैं quality inspection और quality audit के बीच में डिफरेंसेस को स्टडी करते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले देखते हैं ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पर हम quality inspection को quality audit से अलग कर सकते हैं। तो ये पॉइंट्स हैं। सबसे पहला है डेफिनेशंस। दोनों की डेफिनेशंस अलग अलग हैं। सो quality inspection की डेफिनेशन क्या है और quality audit की डेफिनेशन क्या है, वो इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे। फिर देखेंगे Objective क्या है दोनों के। सेकंड पॉइंट है Objective. देखेंगे कि Objective क्या है दोनों के, quality inspection का क्या Objective है और quality audit का क्या Objective है, ये स्टडी करेंगे इस वीडियो में। उसके बाद हम समझेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, quality inspection की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, quality audit की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, उसके बेसिस पे हम दोनों के बीच में डिफरेंसेस को समझेंगे। और उसके बाद है Focus. Quality inspection का Focus क्या है, quality inspection किस बात के ऊपर Focus करता है।
और quality audit किस बात के ऊपर फोकस करता है, ये भी स्टडी करेंगे इस वीडियो के अंदर। एंड फिफ्थ वन है टास्क। टास्क का मतलब है एक्टिविटीज या रिस्पॉन्सिबिलिटीज जिनको एम्प्लॉयज quality inspection के अंडर पे ऑफ करते हैं और quality audit के अंदर पे ऑफ करते हैं। तो quality inspection और quality audit के अंदर किस तरह के टास्क हैं या किस तरह की एक्टिविटीज हैं, वो भी अब हम स्टडी करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो एंड तक इस वीडियो में मेरे साथ बने रहें और बिल्कुल ध्यान से समझें कि quality inspection और quality audit के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं फर्स्ट पॉइंट से, जो कि है डेफिनेशन। सो quality inspection की डेफिनेशन क्या है? Quality inspection की डेफिनेशन है determination of conformity to specified requirements. ये ISO 9001 2015 के अकॉर्डिंग ये डेफिनेशन है, determination of conformity to specified requirements. ये डिटरमाइन करना कि जो स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स हैं, चाहे वो क्वालिटी की स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स हों या फिर कस्टमर की स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स हों, वो रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। मान लीजिए कस्टमर ने एक पेन का डिजाइन दिया है जिसकी हाइट एक, सो फॉर एग्जांपल ये पेन है हमारे पास, इसकी पर्टिकुलर हाइट है, तो इसको डिटरमाइन करना कि जितने भी पेन ऐसे बन रहे हैं उनकी हाइट वैसी ही है जैसी कि कस्टमर ने डिमांड की थी। सो ये कंफर्म करना कि स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, ये इंस्पेक्शन का काम है। तो डेफिनेशन है इंस्पेक्शन की determination of conformity to specified requirements. Okay, अब quality audit को देखते हैं। quality audit की डेफिनेशन क्या है? quality audit की डेफिनेशन है सिस्टमेटिक, ये एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर है, इंडिपेंडेंट प्रोसीजर है, और थर्ड है डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस। तीसरा वर्ड इस्तेमाल किया गया डेफिनेशन के अंदर डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस है, यानी कि इसके अंदर डॉक्यूमेंट्स को बनाया जाता है, डॉक्यूमेंट्स का होना जरूरी है। किस लिए? For obtaining objective evidence and evaluating it objectively. Obtaining objective evidence, objective evidence को कलेक्ट करना और फिर उन ऑब्जेक्टिव एविडेंसेस को इवेल्युएट करना। किस लिए इवेल्युएट करना? To determine Determine the extent to which the audit criteria are fulfilled. ये डिटरमाइन करने के लिए कि किस हद तक ऑडिट क्राइटेरिया फुलफिल हो पाया है, कि ऑडिट कितना सक्सेसफुल रहा है, किस रेंज तक ऑडिट सक्सेसफुल रहा है। तो ये डेफिनेशन है क्वालिटी ऑडिट की अकॉर्डिंग टू ISO 9001 2015 के अकॉर्डिंग। तो दोनों की डेफिनेशन अलग है। Quality audit systematic, independent, documented process है, ऑब्जेक्टिव एविडेंसेस को कलेक्ट करता है, उन्हें इवेल्युएट करता है और ये जज करता है कि क्वालिटी ऑडिट कितना सक्सेसफुल रहा है। जबकि इंस्पेक्शन क्या करता है? इंस्पेक्शन का काम क्या है? स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स को कंफर्म करना, जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट्स हैं वो फुलफिल हो पाई हैं या नहीं, वो फुलफिल हो रही हैं या नहीं हो रही हैं एक्चुअल में, उनको कंफर्म करना। तो ये दोनों के बीच की डेफिनेशंस हैं, दोनों के बीच में अंतर है on the basis of definition. Now definition के बाद अब हम स्टडी करेंगे Objective को। quality inspection का Objective क्या है, quality audit का Objective क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं quality inspection के Objective. तो quality inspection का Objective क्या है? कंफर्म the specified requirements. जैसा कि डेफिनेशन में बताया गया था, स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स को कंफर्म करना quality inspection का Objective है। फॉर एग्जाम्पल, अब कैसे कंफर्म करता है इंस्पेक्शन, ये कैसे कंफर्म करता है कि स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स मीट कर रही हैं या नहीं? तो चेक करके, check the specifications of a product like length और हाइट। सो फॉर एग्जाम्पल, ये पेन है, अगर रिक्वायरमेंट है कस्टमर की इसकी एक स्पेसिफाइड लेंथ होनी चाहिए या स्पेसिफाइड हाइट होनी चाहिए, तो वो हाइट को चेक करके या मेजर करके ही तो ये इंस्पेक्ट किया जा सकता है कि ये स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। सो प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशंस को चेक करके। दूसरा पॉइंट है check the parameters of a process. Process के पैरामीटर्स को चेक करके, फॉर एग्जांपल टेम्परेचर या एयर प्रेशर या लाइटिंग, इनको चेक करके एयर प्रेशर कितना है, टेम्परेचर कितना है, प्रोसेस के पैरामीटर्स को चेक किया जा सकता है। चेक करके स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स को कंफर्म किया जा सकता है इंस्पेक्शन के थ्रू। फिर इसी तरह से check the condition of a machine, machine की कंडीशन को चेक करके भी ये कंफर्म किया जा सकता है कि जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स हैं मशीन को चलाने के लिए, वो फुलफिल या कंफर्म हो रही है नहीं हो रही है। लाइक क्लीनलीनेस है, लुब्रिकेशन है, स्पेयर पार्ट्स है, टूलिंग है, इन सबको चेक करके। फिर उसके बाद check the defectives in a lot, check the defectives in a lot as per AQL, acceptance quality level.
क्रिटिकल, मेजर और माइनर। सो किसी लॉट के अंदर डिफेक्टिव्स को चेक करके अगेंस्ट एक्सेप्टेंस क्वालिटी लेवल कि डिफेक्टिव्स का लेवल क्या है, एक्सेप्टेंस क्वालिटी लेवल से कम है तो लॉट को एक्सेप्ट किया जा सकता है, और अगर एक्सेप्टेंस क्वालिटी लेवल से ज्यादा है डिफेक्टिव्स का लेवल तो उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा या क्वारंटाइन में भेज दिया जाएगा। अब ये defective level critical, major, minor के अकॉर्डिंग अलग अलग होता है। तो इस तरह से इंस्पेक्शन जो है चेक करके स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स को कंफर्म करता है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि quality audit का Objective क्या है। ओके, सो quality audit का Objective देखते हैं। सो quality audit का Objective क्या है? Obtain, evaluate the documented evidences. जैसा कि हमने डेफिनेशन में पढ़ा था कि quality audit का Objective क्या है, obtain and evaluate, documented evidences को ऑब्टेन करना और उन्हें इवेल्युएट करना, ये देखना कि जो डॉक्यूमेंटेड एविडेंसेस कलेक्ट किए गए हैं उसके अकॉर्डिंग ही शॉप फ्लोर के ऊपर या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के अंदर काम हो रहा या नहीं हो रहा, या जो भी एक्टिविटीज हैं उनके डॉक्यूमेंटेड एविडेंसेस हैं या नहीं हैं, उन डॉक्यूमेंटेड एविडेंसेस को कलेक्ट करना quality audit का Objective होता है। अब इसके अंदर किस तरह की एक्टिविटी कैसे कलेक्ट करेगा, सो क्या क्या कलेक्ट करेगा quality audit, quality audit किन चीजों को कलेक्ट करेगा या किन चीजों को इवेल्युएट करेगा। So evaluation of product and process specifications against quality plan. Quality plan के अगेंस्ट या क्वालिटी प्लान के अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं प्रोसेस या प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशंस को इवेल्युएट करना quality audit का Objective है। Evaluation of inspection activities against inspection plan. Inspection plan के अंदर जो भी एक्टिविटीज दी गई हैं उन इंस्पेक्शन एक्टिविटीज को इवेल्युएट करना, जो भी एक्टिविटीज इंस्पेक्शन प्लान के अंदर दी गई हैं उनको इवेल्युएट करने का Objective, उनको भी इवेल्युएट करता है quality audit. फिर evaluation of defective records against acceptance quality level. Acceptance quality level के अकॉर्डिंग जो डिफेक्टिव्स का रिकॉर्ड है उसे इवेल्युएट करना कि डिफेक्टिव्स का लेवल क्या चल रहा है शॉप फ्लोर के ऊपर, ये एक्सेप्टेंस क्वालिटी लेवल से ज्यादा है या कम है। तो ये सेकंड डिफरेंस है या सेकंड पॉइंट, ये डिफरेंस है on the basis of objective, किसके बीच में, quality inspection और quality audit के बीच में जो डिफरेंस है Objective के बेस पर। अब बात करते हैं नेक्स्ट जो पॉइंट है उसके बेसिस में डिफरेंस को स्टडी करते हैं quality inspection और quality audit के के बीच में डिफरेंस को स्टडी करते हैं। सो तीसरा पॉइंट है कैरेक्टरिस्टिक्स। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है quality inspection की? Quality inspection की कैरेक्टरिस्टिक्स देखें तो ये बिल्कुल सिंपल होता है, like lay down on the grass, यानी कि घास के ऊपर लेट जाना। अब घास के ऊपर लेट जाने में आप क्या देखेंगे, घास सूखी है या गीली है, सिर्फ इतना ही देखना है और उस पर आप आराम से लेट सकते हैं। सो सिंपल, इसमें चेक करना है घास सूखी है या गीली है। उसके बाद सेकंड है बैकवर्ड लुकिंग है। Quality inspection बैकवर्ड लुकिंग होता है, यानी कि पीछे की तरफ दिखाता है या देखता है। Like what was actually done to provide a quality product और सर्विस, क्या किया गया था, किस तरह का इंस्पेक्शन किया गया था एक क्वालिटी प्रोडक्ट या क्वालिटी सर्विस को डिलीवर करने के लिए। अब inspections produce straight forward actions, inspections produce straight forward actions. Inspection के तुरंत बाद ही एक्शंस भी लेने होते हैं। लाइक अगर लॉट को चेक किया गया है, if lot is not okay, अगर लॉट को चेक किया गया और लॉट ओके नहीं है तो इसे तुरंत क्वारंटाइन में भेज दिया जाना चाहिए, एक्शन लिया जाता है अगर लॉट ओके नहीं है। फिर उसके बाद inspection reviews a single point at a time. एक इंस्पेक्शन एक ही पॉइंट पर काम करता है एक टाइम में। एक इंस्पेक्शन यानी कि अगर quality inspection हो रहा है तो वो एक ही जगह पर हो रहा होता है और उसी के अकॉर्डिंग काम होता है। उसके बाद inspections are quantitative, inspections quantitative हैं। Like hundreds of inspections are done in large inspection process. एक लार्ज इंस्पेक्शन प्रोसेस में या इन प्रोसेस इंस्पेक्शन के अंदर कोई सौ या 100 इंस्पेक्शंस हो रहे होते हैं क्वालिटी प्रोडक्ट या क्वालिटी सर्विस बनाने के लिए, डिलीवर करने के लिए। अब स्टडी करते हैं characteristics of quality audit. Quality audit की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? सो quality audit कॉम्प्लेक्स होता है, इसकी कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा है। सो ये कॉम्प्लेक्स है like climbing on a tree, पेड़ के ऊपर चढ़ना। इंस्पेक्शन क्या है? सिंपल है, घास के ऊपर लेटना, माने आपको सिर्फ इतना देखना है कि घास गीली है या सूखी है। लेकिन अगर quality audit की बात है तो ये कॉम्प्लेक्स है, जैसे कि पेड़ पे चढ़ना। अब आपको देखना पड़ेगा कि पेड़ के ऊपर चढ़ना आता है या नहीं आता है, पेड़ का जो स्ट्रक्चर है वो किस तरीके का है, उसके अकॉर्डिंग आप पेड़ के ऊपर चढ़ सकते हैं या नहीं चढ़ सकते हैं, तो ये देखना पड़ेगा। दूसरी बात, ये फॉरवर्ड लुकिंग होता है, यानी कि ये इवेल्युएट करता है how well a quality system will predict and prevent quality problems. ये फॉरवर्ड लुकिंग है, यानी कि फ्यूचर में देखता है कि क्वालिटी सिस्टम कितना बढ़िया है कि वो क्वालिटी प्रॉब्लम्स को प्रिडिक्ट भी कर सके और प्रिवेंट भी कर सके।
And third one, provide recommendations. ये रिकमेंडेशंस प्रोवाइड करता है। उसके अंदर quality inspection के बाद क्या है, तुरंत एक्शन लेना पड़ता है, लेकिन quality audit रिकमेंडेशंस देता है, जैसे कि increase the frequency of inspection for detection failure. Detection failure के लिए inspection की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दीजिए, ये रिकमेंडेशन है। अब इसको रिव्यू किया जाएगा, क्या inspection फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की जरूरत है या नहीं है डिटेक्शन फेलियर के लिए, राइट। अब नेक्स्ट पॉइंट है audit follows a process from start to finish. Audit बिल्कुल स्टार्ट से लास्ट तक, ऑडिट का जो प्रोसेस चलता है वो बिल्कुल स्टार्ट से लास्ट तक चलता है, जब तक प्रोसेस जो है खत्म नहीं हो जाता। पूरे प्रोसेस को स्टार्ट से फिनिश होने तक वो ऑडिट स्टडी करता है, इवेल्युएट करता है। लेकिन inspection एक ही पॉइंट पर हो रहा होता है। Audit are qualitative. Next point है audit are qualitative, like explore details and complexities. Audit details को एक्सप्लोर करता है, ज्यादा समझने की कोशिश करता है कि किस तरह की एक्टिविटीज हो रही हैं, उनकी डॉक्यूमेंटेड एविडेंसेस हैं या नहीं हैं, इसलिए ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। सो कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी कर लेने के बाद, यानी कि quality inspection और quality audit दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स को, यानी कि दोनों के डिफरेंस, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं on the basis of characteristics, इनको स्टडी करने के बाद अब हम स्टडी करेंगे Focus को। quality inspection का Focus क्या है और quality audit का Focus क्या है। तो सबसे पहले quality inspection का Focus देखते हैं। Quality inspection कहां Focus करता है? Quality inspection focus करता है व्हाट के ऊपर। Quality inspection focus करता है व्हाट के ऊपर। इसके अंदर क्लोज्ड क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि is the height of product within specifications, क्या हाइट जो है प्रोडक्ट की हाइट है वो विद इन the specifications है? इसका आंसर यस और नो में करना है। अगर तो वो है तो यस कर दीजिए, अगर वो नहीं है विद इन the specifications तो नो कर देना पड़ेगा इसमें। सो चेकलिस्ट होती है इंस्पेक्टर के पास, उसके अकॉर्डिंग वो स्पेसिफिकेशंस को चेक करता है और Focus उसका रहता है व्हाट के ऊपर, क्या height with in the specification है तो ठीक है यस, और नहीं है तो नो। इसी तरह से is the machine running at optimum speed, क्या मशीन अपनी ऑप्टिमम स्पीड पर चल रही है? अगर चल रही है तो यस, और नहीं चल रही है ऑप्टिमम स्पीड पर तो नो। इसी तरह से ओके not okay type के क्वेश्चंस भी होते हैं, जैसे quality of a lot is okay, क्या लॉट की क्वालिटी ओके है? तो अगर ओके है तो ओके कर दिया जाएगा, और अगर ओके नहीं है, सो अगर ओके है तो उसे एक्सेप्ट कर लिया जाएगा लॉट को, अगर क्वालिटी ओके नहीं है तो उसे क्वारंटाइन में भेज दिया जाएगा, not okay कर दिया जाएगा। इसी तरह से finishing of the product, finishing of the product is okay. Last point है finishing of the product okay, अगर ओके है तो ठीक है, उसे एक्सेप्ट कर लेंगे, और अगर फिनिशिंग ओके नहीं है प्रोडक्ट की तो उसे रिजेक्ट कर देंगे, not okay लिख देंगे। सो फोकस कहाँ है quality inspection का? व्हाट के ऊपर, क्या है क्या नहीं है, क्या है क्या नहीं है, किस चीज के ऊपर फोकस है quality inspection का? व्हाट के ऊपर। What is available, what is not available, इन दोनों के ऊपर फोकस है, राइट। अब देखते हैं quality audit का फोकस कहां पर है। सो quality audit का फोकस देखते हैं। So focus of quality audit कहां है? वाई एंड how पर। क्यों ऐसा होता है? वाई एंड how पर क्यों है quality audit का फोकस? क्योंकि एक्सप्लोरेटरी रिव्यूज चाहिए क्वालिटी सिस्टम के अंदर। एक्सप्लोरेटरी रिव्यूज का मतलब है क्वालिटी सिस्टम को ज्यादा अच्छे तरीके से इन डेप्थ स्टडी करना, उसको समझना। सो इसलिए हमें वाई एंड how करना पड़ता है। क्यों है ऐसा, या आप कैसे इसको कर रहे हैं, किसके बेसिस पर कर रहे हैं, कहां से रिकमेंडेशंस आई हैं, ठीक है। So for example why risk management is required. So ये जो प्रोसेस के अंदर जो भी एम्प्लॉइज काम कर रहे होते हैं उनको अपना प्रोसेस अंडरस्टैंड है या नहीं, क्या वो अपने प्रोसेस को या अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को समझ रहे हैं। quality audit के अंदर इस तरह के क्वेश्चंस एम्प्लॉइज से, प्रोसेस के एम्प्लॉइज, प्रोसेस के अंदर जो एम्प्लॉइज काम कर रहे होते हैं उनसे पूछे जाते हैं। सो क्या वो रिस्क मैनेजमेंट को समझते हैं, क्या वो प्रोडक्ट अगर इंस्पेक्शन नहीं हो तो उसका रिस्क क्या हो, क्या वो इस बात को समझते हैं। इसी तरह से how to implement the control plan, control plan को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, तो उसको इंप्लीमेंट करने के क्या तरीके हैं, कौन सी एक्टिविटीज है जिनसे इंप्लीमेंट किया जा रहा है। इसी तरह से why final inspection is required, final inspection क्यों रिक्वायर्ड है, क्यों किया जाता है, क्या जरूरत है, इस तरह के क्वेश्चन ऑडिट के अंदर पूछे जाते हैं। इसलिए ऑडिट का फोकस होता है वाई एंड how पर, प्रोसेस को अच्छी तरीके से समझने में, ताकि एक्सप्लोर किया जा सके, उसकी कमियों को, उसकी खामियों को, प्रोसेस के खामियों को समझा जा सके और उन्हें उजागर किया जा सके। इसी तरह से how to implement the inspection plan, inspection plan को कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है, कौन सी एक्टिविटीज है जिनके थ्रू इंस्पेक्शन प्लान को इंप्लीमेंट किया जाता है, किया जा रहा है। सो ऑडिट का फोकस कहाँ है? वाई एंड how पर। प्रोसेस को इन डेप्थ स्टडी करने में, प्रोसेस की कमियों को या खामियों को उजागर करने में ऑडिट का फोकस होता है। उसकी जो भी कमियां होती हैं, जो भी नॉन कन्फर्मिटीज होती हैं, उनको फाइंड आउट करना और करने के ऊपर ऑडिट का फोकस होता है।
ओके, अब हम स्टडी करते हैं फिफ्थ पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट है टास्क, यानी कि quality inspection के टास्क क्या हैं और quality audit के टास्क क्या हैं, इन दोनों के टास्क को स्टडी करेंगे। सो quality inspection का टास्क क्या है? Check the non conformance in process और प्रोडक्ट। प्रोसेस या प्रोडक्ट के अंदर नॉन कन्फॉर्मेंस को चेक करना या कंफर्म करना कि जो भी स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स हैं प्रोसेस की वो फुलफिल हो रही नहीं हो रही, या प्रोडक्ट की जो स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स है वो फुलफिल हो रही हैं या नहीं हो रही, या मीट कर रही हैं या नहीं कर रही। अगर नहीं कर रही हैं तो नॉन कन्फर्मेंस क्या है, उस नॉन कन्फर्मेंस को फाइंड आउट करना, राइट। इसी तरह से अगर नॉन कन्फर्मेंस है या मान लीजिए कोई डिफेक्ट है या कोई कमी है, तब क्या किया जाएगा, कौन से एक्शन लेगा, कौन से एक्शन जो है quality inspection के अंदर लिए जाते हैं। सो quality inspection के अंदर take action to contain the non conformance like sending a lot to quarantine. अगर कोई डिफेक्टिव लॉट के अंदर आ गया है, कोई डिफेक्टिव पार्ट्स लॉट के अंदर चले गए हैं, तो उसे तुरंत ही अलग कर देना, अच्छे प्रोडक्शन से अलग कर देना और उसे क्वारंटाइन में भेज देना। इस तरह के एक्शन quality inspection के अंदर लिए जाते हैं। इसी तरह से take action to correct the non conformity और नॉन कन्फर्मिटी को फिक्स करना या उसे करेक्ट करना, ये नेक्स्ट एक्शन है। फिर उसके बाद finding a root cause of occurrence of a defect और नॉन कन्फर्मिटी। डिफेक्ट या नॉन कन्फर्मिटी का रूट कॉज क्या है, उसके ऑकरेंस का रूट कॉज क्या है, उसे फाइंड आउट करना। इसी तरह से finding the root cause of detection failure of a defect और नॉन कन्फर्मिटी, वो एस्केप क्यों हो गई, नॉन कन्फर्मिटी या डिफेक्ट क्यों एस्केप हो गया, उसका डिटेक्शन फेलियर क्यों हुआ, उसका रूट कॉज फाइंड आउट करना। और फिर जब रूट कॉज फाइंड आउट हो गया तो एलिमिनेशन ऑफ रूट कॉज, किसके लिए, डिफेक्ट के ऑकरेंस के लिए उसको एलिमिनेट करना, उसको रूट कॉज को एलिमिनेट करना, ऑकरेंस के रूट कॉज को, और डिटेक्शन फेलियर के रूट कॉज को एलिमिनेट करना भी quality inspection के अंदर ही किया जाता है। ये टास्क भी quality inspection के अंदर इंक्लूड होता है। तो ये कुछ टास्क हैं quality inspection के अंदर। अब देखते हैं quality audit के अंदर किस तरह के टास्क होते हैं। सो quality audit के अंदर जो टास्क होते हैं उसमें बेसिकली क्या है, audit examines a manufacturing और सर्विस प्रोसेस, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस प्रोसेस इसको एग्जामिन करता है बेस्ड ऑन स्टैंडर्ड्स और स्पेसिफाइड गाइडलाइंस। किसी भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस को या सर्विस प्रोसेस को कुछ स्टैंडर्ड गाइडलाइंस या कुछ स्पेसिफिक गाइडलाइंस के बेसिस पर एग्जामिन करता है किसी भी प्रोसेस को। क्या आइडेंटिफाई करता है? सेकंड पॉइंट है identify the compliance and non compliance to some specifications, standards, contractual agreements और अदर क्राइटेरिया। जिन क्राइटेरिया के बेसिस पर प्रोसेस की जो रिक्वायरमेंट्स हैं या क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल किया जाना चाहिए वो फुलफिल हो रहे नहीं हो रही, लाइक the specifications जो फुलफिल हो रही हैं नहीं हो रही, जो स्टैंडर्ड्स सेट किए गए थे वो स्टैंडर्ड्स मैच हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं प्रोसेस के अंदर, कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट्स के अंदर जो भी रिक्वायरमेंट्स थी वो प्रोसेस के अंदर फुलफिल हो रही हैं या नहीं हो रही, या वहां पर नॉन कंप्लायंस क्रिएट हो रहे हैं, राइट। अब उसके बाद ensure the reality is in line with the theory. जो भी रिटन प्रोसीजर्स थे उन रिटन प्रोसीजर्स के अकॉर्डिंग ही रियलिटी है या नहीं है, उसको भी इंश्योर करना ऑडिट की ही जिम्मेदारी है। जो भी लाइक क्वालिटी प्लान के अंदर जो कुछ भी एक्टिविटीज लिखी गई हैं, जो स्पेसिफिकेशन दी गई हैं, वो एक्चुअल में असेंबली लाइन के अंदर वो इम्प्लीमेंटेशन में आ रही हैं या नहीं आ रही। इसीलिए ऑडिट क्या है, ऑडिट चेक करता है वॉक एंड टॉक, यानी कि जो कहा गया है वो एक्चुअल में होना चाहिए। उसके बाद prepare the non conformity list, और नॉन कंफर्मिटी लिस्ट को प्रिपेयर करना, जो भी ऑडिट के दौरान नॉन कंफर्मेंस मिली है या नॉन कंफर्मिटी मिली है उनको फाइंड आउट करके उनकी एक लिस्ट तैयार करना। इनमें से माइनर और मेजर दोनों हो सकते हैं, दोनों की लिस्ट तैयार करना ऑडिट का काम है। फिर उसके बाद है produce an action plan to improve the implemented system. जो भी सिस्टम, जो भी क्वालिटी सिस्टम इंप्लीमेंट किया गया है उसको इम्प्रूव करने के लिए एक एक्शन प्लान तैयार करना। और लास्ट वन है predict and prevent quality problems. Audit की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये भी है, ऑडिट का टास्क ये भी है कि वो फ्यूचर में आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उनको प्रेडिक्ट करे और उनको प्रिवेंट भी करे। ये टास्क भी क्वालिटी ऑडिट के अंडर ही इंक्लूड होते हैं। तो ये 5 पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पर हम quality inspection और quality audit को एकदम अच्छे तरीके से अलग अलग कर सकते हैं। Quality inspection बिल्कुल अलग है quality audit से। I hope कि इन 5 पॉइंट्स को स्टडी करने के बाद अब आपके मन में quality inspection और quality audit के बीच में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रह गया होगा। Quality inspection की डेफिनेशन अलग है, quality audit की डेफिनेशन अलग है। Quality inspection का Objective अलग है, quality audit का Objective अलग है। Quality inspection की कैरेक्टरिस्टिक्स अलग है, quality audit की कैरेक्टरिस्टिक्स अलग है। Quality inspection का Focus अलग है, quality audit का Focus अलग है। और इसी तरह से quality inspection के अंदर जो एक्टिविटीज होती हैं या जो टास्क हैं वो अलग होते हैं। इसी तरह से quality audit के अंदर जो टास्क हैं वो अलग होते हैं। तो अगर कोई भी डाउट आपके मन में है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए कि आपके मन में क्या डाउट अभी रह गए हैं quality inspection और quality audit से जुड़े हुए, यानी कि कोई भी कंफ्यूजन अगर अभी आपके मन में है तो वो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर शेयर कीजिए मेरे साथ।
अगर कोई डाउट नहीं रह गया है आपको quality inspection और quality audit के बीच में जो डिफरेंसेस अच्छी तरह से समझ में आ गए हैं और कोई कंफ्यूजन नहीं रह गया है, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और अपने कलीग्स के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर quality inspection और quality audit के बीच के डिफरेंसेस को समझ सकें और उनके मन में भी जो कंफ्यूजन है quality inspection और quality audit को लेकर के वो दूर हो सके। क्वालिटी से रिलेटेड और भी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो स्विच करें shake hand with life YouTube channel पर। SUBSCRIBE करें shake hand with life YouTube channel को और बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे मेरा आने वाला कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो, उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। कोर्स नोट्स और ई बुक्स को डाउनलोड करने के लिए विजिट करें मेरी WEBSITE www.shakehandwithlife.in पर और वहां जाकर आप कोर्स नोट्स और ई बुक्स, लीन सिक्स सिग्मा से जुड़े हुए कोर्स नोट्स या ई बुक्स, 7 QC tools की ई बुक, न्यू 7 QC tools के कोर्स नोट्स या 5S से जुड़े हुए कोर्स नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। जल्दी ही एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मैं आपको फिर मिलूंगा। तब तक के लिए बाय बाय।